असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूँ शारूख और आज इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं अन्बॉक्सिंग और फूल रिव्यू एक छोटे से प्रोड़क है जिसका नाम है दोस्तों शौमी सूका सो वाइट मीनी एलेक्ट्रिक शेवर तो सिंपल वर्ड में दोस्तों य मुझे काफी ज़्यादा दिल लगए ऐसा है इसलिए दोस्तों कि जब शुरू शुरू में यह आया तो मुझे काफी ज़्यादा प्रॉबलम हुई इससे समझने में क्योंकि दोस्तों यहां पे अगर आप इसका बॉक्स पैक देखेंगे तो हर चीज लिखा हुआ है बिलक इससे क्या समझ लिया तो मैंने इससे एलेक्ट्रिक ट्रीमर समझ लिया और मैंने सुचा कि इससे बाल ट्रीम होते हैं ना कि शेव होते हैं और जब मैंने ट्रीमर समझ लिया तो उस वक्त मेरे जो दारी है वो काफी ज़दा बड़े बड़े थे तो मैंने कोशिश किया कि म यह कैसा trimmer जो मेरे बाल को काट नहीं पा रहा है लेकिन दोस्तों लेकिन बाद में जब मैंने website पे इसका information चेक किया इसकी पूरी जानकारी जानने के लिए तब समझ में आया कि यह कोई trimmer नहीं है यह एक shaver है अब दोनों में फरक क्या होता है दोस्तों trimmer ऐसा होता है जो कि अगर आपके बाल इतने बरे-बरे भी हो तो वो असानी से आपके बाल को trim कर दे यानि कि दोस्तों trim करके छोटा कर दे लेकिन shaver क्या होता है? shaver यह होता है कि अगर आपको एक clean shave चाहिए यानि कि पूरा का पूरा एकदम दोस्तों आपको अपने बालों को हटा देना है आपके चहरे से तो वहाँ पे आप shaver का इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन electric shaver में ऐसा होता है दोस्तों क्योंकि आपके बाल हो काफी बड़े-बड़े होते हैं इससे आपको कभी भी उंगलिया या गाल कटने का कोई भी चांससी नहीं है चाहिए आप कितना भी दबा करके क्यों न करें तो ऐसा ही safe बनाने के चकर में दोस्तों इसमें ये है कि आपके अगर बाल रहें दोस्तों यहाँ पे दारी के बाल रहें ऐसा इसमें दिया गया है इसमें ऐसा नहीं दिया गया है कि एकदम बरे बरे बाल रहे है और आपके बरे बरे बाल कट जाए ऐसा नहीं है यह कोई ट्रीमर नहीं है दोस्तों यह एक एलेक्रिक शेवर है जो कि आपके छोटे छोटे दारी को एक्तम बिल्कुली दूस्ता क्लीन कर सकता है और बहुत ही अच्छे से यह करता है दोस्ते सबसे में मैं आपको बता दू कि इसकी जो build quality है वो काफी ज़दा बेहतरीन है और बहुत ही खूबसूरत लगता है देखने में मतलब कि आपके एक हाथ में आ जाएगा इतना चोटा है और आप इसे travel companion मान सकते हैं बहुत ही सही चीज इन्होंने बनाया है फ्रेंट में दोस्तों आपको कुछ इस तरह का एक button मिल लाता है जिससे आप इसे on-off कर सकते है बस single button है और ज्यादा कुछ हमेला नहीं है उपर के side में आपको cap मिल लाता है जो कि आप इसे निकाल करके shave कर सकते हैं नीचे में आपको USB type C मिल लाता है यह जो USB type C है दोस्तों इसे charge करने के लिए है और इससे आप लगबग दोस्तों इसे 8 घंटे तक charge करना पड़ता है अब आप कहेंगे यार 8 घंटे तक charge एक trimmer को तो मैं आपको बता दोस्तों कि 8 घंटे तक charge तो करते हैं लेकिन इसकी बैटरी है वह भी भी जखकाश चलती है जिया दोस्तों अगर आप 8 घंटे तक चार्ज करेंगे तो आराम से 6-7 घंटे तक इसकी बैटरी चलेगी यानि कि दोस्तों अगर आप एक बार ट्रिम करते है एक बार शेफ करते हैं तो अगर आपको घंटे हैं ऒखक जो, फिर उसकी बार इसकी चार्जिब तर आपको याँजिंग नहीं के भी या फिर आप चाहते हैं विट शेव यानि कि दोस्तों आप इसमें पानी वगरा लगा करके शेव करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आपको शॉक नहीं लगेगा या फिर दोस्तों पानी के कारण यह मशीन खराब नहीं होगा तो यह ब प्रोटेक्शन फिल्म जो दिया गया यह काफी जखास बात है क्योंकि इसके अंदर ब्लेड रहते हैं तो जिससे कटने छटने का कोई डर नहीं रहता है सिर्फ छोटी-छोटी जो बाल होते दोस्तों वही शेव हो जाते हैं तो यह शेव आखिर कैसा करता है दोस्तों शेव अगर एक दीन दो दीन या तीन दीन तक का दाड़ी है तो बहुत यह शेव करेगा हाला कि मेरे इतने बड़े दार ही हो जाए तो फिर जो है दोस्तों शेव नहीं कर पाएगा क्योंकि दोस्तों यहां पे आप देखेंगे ऊपर के पोर्शन को इसने अच्छे सेव किया है या फिर गलती से मैंने मुझ पे लगा दिया था तो मेरा इस सैट का थोरा सा जो इधर जादा शेव हो गया है और इधर भी दोस्तों देख सकते उपर का शेव हुआ है लेकि नीचे यह शेव नहीं कर पाएगा क्योंकि दोस्तों अभी बहुत ज़दा बड़े हैं तो मैंन से लोग है जिनको रेगुलर शेव का ज़रूरत पड़ता है और उनको ज़दा टाइम नहीं मिलता है और वो अपने साथ ले करके घुनना चाहते है या फिर ट्रेवल करते हुए शेव करना चाहते है उनके लिए यह काफी ज़दा बहतरी डिवाइस हो जाता है और इसे बि बहुत ही कब मिलते हैं तो ओवरॉल मैं कहूंगा यह काफी ज़दा बहतरी डिवाइस है और इससे आपका इस्तेमाल करना चाहिए तो आज कर वीडियो देख में शुक्रिए अगर वीडियो पसंद नहीं तो चाहिए सब्सक्राइब किजिए और मैं वीडियो इस प्लाइक